आज हम बनाएंगे घर के बेसिक सामान से बहुत ही स्वादिष्ट dum aloo ki sabzi. ये रेसिपी से एक बार आप dum aloo बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। dum aloo बनाने के लिए मैंने स्मॉल साइज़ के 400 ग्राम आलू लिए हैं। आलू को मैंने कुकर में एक सीटी लगाकर उबाल लिया था। यदि आपको ये वाले आलू नहीं मिले तो आप थोड़े बड़े साइज़ के आलू को दो पीसेस में करके भी यूज़ कर सकते हो। अब हम फोक या टूथपिक से इन पर छेद कर देंगे और अब हम इस पर मसाले डाल देते हैं। वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इन्हें शैलो फ्राई करने वाले हैं। यदि आप डीप फ्राई करें तो ये मसाले ना लगाएं। तो ये देखिए मसाले अच्छे से कोट हो गए हैं आलू पर। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें तीन से चार चम्मच तेल डाल देंगे। अब हम ये सारे आलू कढ़ाई में डाल देते हैं और मीडियम फ्लेम पर इन आलूओं को दोनों साइड से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। हमें इन्हें कंटिन्यू चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जब तक आलू फ्राई होते हैं हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। हमने यहाँ तीन मीडियम साइज के टमाटर, दस बारह लहसुन की कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च, सात से आठ काजू लिए हैं। इन सबको मिक्सर के जार में डालकर पीस लेंगे और दो प्याज लिए हैं जिन्हें मैंने बारीक कट कर लिया है। तो ये हमारी तैयारी हो चुकी है। इधर हमारे आलू भी फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए इन पर हल्की सी कोटिंग आ गई है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। अब हम उसी कढ़ाई में लगभग तीन से चार चम्मच तेल ऐड कर देते हैं। यहाँ हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। एक चम्मच जीरा, चार से पाँच काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक सूखी लाल मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और एक तेज पत्ता लिया है। तेल गरम हो जाने पर सारे खड़े मसाले हम तेल में डाल देंगे। साथ ही मैं दो पिंच हींग भी ऐड कर देती हूँ। इन खड़े मसालों को लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। खड़े मसाले फ्राई हो जाने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को मीडियम फ्लेम पर सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है।
प्याज फटाफट से सॉफ्ट हो जाएं, इसके लिए मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच के करीब नमक डाल देती हूँ। ये प्रोसेसिंग फास्ट हो जाएगा। प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है। ये कम तीखी होती है, इसके लिए मैंने ज़्यादा ऐड की है। एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इन मसालों को लो फ्लेम करके फ्राई कर लेंगे। मसाले हमारे जले नहीं, इसके लिए मैं यहाँ लगभग दो टेबलस्पून पानी ऐड कर देती हूँ। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम मसालों को तेल सेपरेट होने तक फ्राई कर लेंगे। इसमें करीब दो तीन मिनट का समय लग जाएगा। मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए तेल भी सेपरेट हो गया है। तो बस इस स्टेज पर हम इसमें ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे। साथ ही दो चम्मच पानी डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसे ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। बीच में आप इसे चला लीजिएगा। अभी हमें इसे पकाते हुए लगभग तीन चार मिनट हो गया है। एक बार चला लीजिए ताकि ये तले में ना लगे। फिर से ढककर पकाएंगे। और ये देखिए हमें मसाले को पकाते हुए आठ दस मिनट के लगभग हो गए हैं। तेल अच्छे से सेपरेट हो गया है, मसाले का कलर भी चेंज हो गया है और ये क्वांटिटी में कम हो गया है। तो फ्रेंड्स, मसाले को यदि हम अच्छे से नहीं पकाते हैं, टेस्ट में तभी फ़र्क आ जाता है। इसके लिए मसालों को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है। मैंने इसमें एक कप पानी ऐड किया है और इसे मिक्स कर लिया है। अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो मैंने एक कप पानी और ऐड कर दिया है। ग्रेवी आपको जितनी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी मिला दीजिए, अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं। वैसे हमने प्याज में भी नमक डाला था। एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल दी है और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें आलू ऐड कर देते हैं। आलू को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फ्रेंड्स, इस टाइम आप ग्रेवी पतली रखिएगा क्योंकि हम इसे पकाएंगे तो ये गाढ़ी हो जाएगी। और अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पकाएंगे। बीच-बीच में आप इसे चेक कर लीजिएगा। हमने सब्जी को लगभग बारह तेरह मिनट के लिए पका लिया है और ये बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो चुकी है। हमें इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है।
अब मैं इसमें से ये तेज पत्ता हटा देती हूँ। हरा धनिया डाल देंगे और बस इसे मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है। अभी हम क्या करते हैं, सब्जी को ढक देते हैं, फिर 15 मिनट के बाद मैं इसे दिखाती हूँ। 15 मिनट हो गए हैं और अब मैं इसका टेक्सचर आपको बताती हूँ। ये पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है केवल 15 मिनट में। तो ये देखिए हमारी गर्मा गर्म dum aloo ki sabzi बनकर तैयार हो चुकी है, जिसे आप चावल, रोटी, पराठा, नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।